जय माता की सभी भक्तों को, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ कि सभी जो हैं सुरक्षित ही हैं और माँ जगत जननी माँ अम्बे की कृपा भी सदैव आपके ऊपर बनी रहे, यही दिल से कामना। तो आप सभी के प्यार से ही और माँ दुर्गा के आशीर्वाद से फिर एक नई वीडियो के साथ हाजिर हो गई हूँ। और आज की जो हमारी वीडियो है इसमें मैं आपको बताऊंगी कि अगर नवरात्रि की पूजा के दौरान आपको जो है पीरियड्स प्रॉब्लम हो जाती है, बहुत सारी महिलाओं के साथ ये समस्या जो है होती है, तो वो किस तरह से जो है नवरात्रि रखें या किस तरीके से जो है व्रत रखें, किस तरीके से जो है kanyanapujan करें, या नौ के नौ दिनों के बीच में अगर आपने कोई अखंड ज्योत, जैसे कि आपने शुरू के दिनों में अखंड ज्योत लगा दी है और बीच में ही आपको दूसरे तीसरे नवरात्रि को पीरियड्स प्रॉब्लम हो जाती है, तो उस दौरान आपकी पूजा जो है वो अखंडित हो जाएगी या फिर आपको पूजा का कोई भी फल नहीं मिलेगा। क्या नियम जो है आपको उस दौरान करने चाहिए, ये सारी जानकारी आपको इसी एक वीडियो में मिलेगी। तो मेरे साथ अंत तक बने रहना, तभी आपको सारी वीडियो समझ में आएगी। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, Share करें, कमेंट करें। चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर Subscribe करें ताकि आप तक जो है वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले ही पहुंच जाए। तो क्या होता है, जब भी जो है हम कोई पूजा साधना या जाप करने की सोचते हैं, महिलाओं के साथ खास तौर पर ये समस्या हो जाती है कि उनको जो है पीरियड्स प्रॉब्लम आ जाती है और फिर वो जो है इसी बात पे कंफ्यूज रहती हैं कि हमारी जो पूजा है उसको हम कंटिन्यू रखें या फिर हम रोक लें, या फिर जो हम पूजा कर रहे हैं उस पूजा के अंदर कहीं दोष तो नहीं उत्पन्न होगा, या माता रानी हमारी पूजा को स्वीकार करेंगी या नहीं करेंगी। पहली बात कि आपके मन जो है वो साफ होना चाहिए, मन के अंदर भाव होने चाहिए, भाव से ही भगवान को जीता जाता है। तो पहली बात अ, मैं बताऊंगी व्रत के बारे में। अगर आप व्रत कर रही हैं और व्रत के दौरान आपको जो है पीरियड्स प्रॉब्लम हो जाती है, आप जो है तो आपको व्रत जो है छोड़ने नहीं चाहिए, आपको अपने व्रत कंटिन्यू ही रखने चाहिए। आपको जो है माता रानी का जाप विदाउट माला या विदाउट किताब, जैसे आप दुर्गा सप्तशती का पाठ कर रहे हैं तो वो आपको नहीं करना है। अगर मुंह जबानी याद है, कई बार हमें याद होता है तो आप याद किया हुआ वो अपने मुंह से गा सकते हैं, आप दुर्गा चालीसा का पाठ कर सकते हैं, आप माँ के मंत्र का भी जाप कर सकते हैं, पर आपको माला जो है उससे जाप नहीं करना है, माला को अशुद्ध नहीं करना है, ये नियम होता है मेन। और होता है कि अगर आप जो है नहीं जानते तो आप मोबाइल में चलाकर भी माल दुर्गा सप्तशती का पाठ सुन सकती हैं, आप जो है मंत्र जाप सुन सकती हैं, आप जो है पाठ भी सुन सकती हैं, आप जो है भजन भी सुन सकती हैं। उसमें माता रानी ने कभी भी कोई भी मनाही नहीं की हुई है। आपको जो है अपना व्रत कंटिन्यू रखना है, जैसे आप फलाहार खाते हैं या जैसे आप एक टाइम का भोजन करते हैं वो आपको करना है।
दूसरी बात, अगर आपने अखंड ज्योत लगा दी, आपने जो है अखंड ज्योत लगा दी और दूसरे या तीसरे नवरात्रि को ही आपको पीरियड प्रॉब्लम हो गई, तो आपको अब कैसे संभालना है अपनी अखंड ज्योत को। आपको जो है अपनी अखंड ज्योत का जिस दिन आप संकल्प लेते, क्योंकि ऐसी कोई भी महिला नहीं होती है जिसको अपनी पीरियड्स डेट का पता ना हो, सभी को पता होता है। तो अपनी डेट का पता करके ही आपको जो है संकल्प वाले दिन, जैसे पहली नवरात्रि वाले दिन जिस दिन आप अखंड ज्योत प्रज्वलित करेंगे, उसी दिन जो है आपने अपने आ, कोई बड़ी बेटी है उसके साथ, या कोई अपना बेटा है उसके साथ, या कोई पति है आपका पति के साथ, या कोई बहन भाई जो भी है, सास ससुर कोई भी है आपके साथ, उनके साथ संकल्प लीजिए कि अगर ऐसी कोई भी दिक्कत होती है तो तीन दिन का जो है संकल्प, तीन दिन की जो देखभाल है, जो जोत की देखभाल है, वो मेरे पति करेंगे या मेरा बच्चा करेगा। इस चीज़ का आपने दूसरा संकल्प जो है लेना है। तीसरी बात तीसरी बात ये होती है कि जब भी आप दुर्गा सप्तशती पाठ करेंगे तो दुर्गा सप्तशती का पाठ के ऊपर मैंने अभी परसों ही वीडियो बनाई हुई है, उस वीडियो को भी आप देख लेना, उसमें आपको सारी जानकारी मिल जाएगी कि किस तरीके से किया जाता है। तो दुर्गा सप्तशती का अगर आप पाठ कर रहे हैं और उस दौरान ये चीज़ें हो जाती हैं, आपको पीरियड प्रॉब्लम हो जाती है, अब वो पाठ कैसे करें? अब मान मेन कारण यही आ जाएगा कि कहीं आपका पाठ खंडित तो नहीं हो जाएगा। तो जिस दिन आप जो है दुर्गा पूजा के लिए पहला दिन जो है चुनते हैं, उसी दिन आपने जो है संकल्प लिया होता है। तो संकल्प के दौरान आपको ये संकल्प लेकर माँ को कहना है कि हे माँ, अगर मेरे पाठ के दौरान मेरे से कोई गलती हो जाती है या मेरा पाठ पीरियड्स के दौरान रुक जाता है, मैं पाठ नहीं कर पाती हूँ, सुना नहीं पाती हूँ आपको या वाच नहीं पाती हूँ, तो मेरे पाठ को जो है मैं कंटिन्यू करूँगी जब मेरे मेरा शुद्धि हो जाऊँ, चौथे दिन पांचवें दिन जो है मैं ये पाठ दोबारा से शुरू करूँगी। अगर घर का कोई बड़ा बच्चा है तो आप उसके नाम से भी ये संकल्प ले सकते हैं कि हमारा बच्चा जो है, हमारी लड़की जो है आपका ये पाठ करेंगी, तो आप मेरे पाठ को ज़रूर स्वीकार करें। चौथा चीज़ जो होती है कि जब अगर आपने जो है पूजन करना है कन्या का, और kanyanapujan वाले दिन ये समस्या हो जाती है, तो सबसे बड़ी समस्या हो जाती है, क्योंकि हमारी जो पूजा, हमारा जो पूजन, नवरात्रि का जो हमने पाठ किया, जो हमने आचमन किया, जो माता की हमने चौकी लगाई, उसको जो है हमने अब किस तरह से जो है कन्या पूजन करना है, किस तरह से उद्यापन करना है। उद्यापन का बड़ा भारी महत्व होता है नवरात्रि के दौरान और कन्या पूजन का खास तौर पर। अगर ऐसी समस्या आ जाती है तो आपको कन्याओं को जो है सूखा भोजन खिलाना चाहिए। सूखे भोजन में आप जो है उनको कुछ भी अपनी श्रद्धा अनुसार दे सकते हैं। आप जो है कन्याओं को जैसे कि प्रसाद के रूप में कोई भी मिठाई या फिर आप लड़की कन्याओं को श्रृंगार का सामान, उनके यूज़ की चीज़ें दे सकते हैं। और फिर आपने उसी नवरात्रि की जो ये कन्या पूजन की जो आपने जैसे हम भोग बनाते हैं, वो भोग आप आने वाली अष्टमी या आने वाली चौदस के दिन जो है निश्चित कर सकते हैं। अगर घर में कोई भी आपके खाना बनाने वाला नहीं है, अगर खाना बनाने वाला है तो बहुत ही बढ़िया है, आपको जो है कन्या पूजन उस दिन जरूर करना चाहिए। कन्या पूजन के दौरान जो खाना बनाया हुआ है अपने पति के हाथों से कन्याओं को दीजिए या अपने बच्चों के हाथों से कन्याओं को दीजिए और दक्षिणा जो है खुद दीजिए। तो इससे जो है आपकी जो पूजा है वो स्वीकार होगी, आपका उद्यापन भी अच्छी तरह से हो जाएगा, आपका कन्या पूजन भी हो जाएगा, मनवांछित फल जो है आपको मिलेगा, आपकी पूजा में कोई भी दोष नहीं लगेगा। पीरियड्स जो है ये लेडीज़ के साथ होते हैं क्योंकि माँ को जन्म देती है और माँ अगर इस तरह से लेडीज़ के साथ ना हो तो संसार ही ना चले। संसार को चलाने वाली जगत जननी है और माता रानी के ही नवरात्रे हैं, तो माँ ने कभी ये नहीं कहा है कि पीरियड्स के दौरान आप पूजा पाठ, आचमन, ध्यान या कोई मंत्र जाप नहीं कर सकते। बस कुछ नियम होते हैं जो मैंने वीडियो में बता दी हैं, उन नियमों का आपको पालन करना होता है। और विशेष तौर पर जो है मंत्र जाप जब करते हैं तो माला को ना छुएं, माला को हाथ ना लगाएं, आप अपनी उंगलियों में ही जो है मंत्र जाप कर सकते हैं। बैठकर एक जगह आसन ले लीजिए, नहा धोकर आप कीजिए, सुबह शाम की पूजा कीजिए। जब आपके बच्चे जो है आरती पूजा करें उस समय आपको भी बाहर बैठ जाना है मंदिर के और वहाँ पर जो है पूजन कर करके बच्चों को सिखाना है, दूर से ही बताना है कि इस तरीके से माता रानी की जो है आरती की तैयार कीजिए, या फिर पहले ही आप जो है आरती की थाली सजा दीजिए, दो दिन पहले, एक दिन पहले, जब आपको पता होगा कि इस दिन मेरे साथ ये दिक्कत होने वाली है तो आप उसी से पहले बच्चों को समझा दीजिए कि इस तरीके से जो है आपने पूजा करनी है। आपकी पूजा माता रानी जरूर स्वीकार करेगी। जैसी जिसकी भावना प्रभु वैसा ही फल दे, तो आपकी भावना अगर अच्छी है तो आपको फल भी जो है फलदायक ही मिलेगा। आशा करती हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। चैनल पे नए थे तो चैनल को जरूर Subscribe करके जाइए।